हाय दोस्तों, नमस्ते, welcome back to our channel. मैं हूँ श्रीजा। आज आप लोग के लिए मैं लेकर आई हूँ बहुत ही यम्मी और फ्लफ़ी और हेल्दी आटा और गुड़ की केक रेसिपी। तो इसके लिए बहुत कुछ चीज़ नहीं ज़रूरत है, जो हमारा घर में हमेशा रहता है उसी ते उसी से ही हम लोग ये रेसिपी को बना सकते हैं। एकदम मॉइस्चर वाला, फ्लफ़ी वाला और वेरी हेल्दी वाला। तो जब चाहिए आप बना सकते हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ आधा कप गुड़ लिया है। जो भी अपना घर में रहता है कप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बाउल में डाल दिया और उसी कप से ही मैंने एक कप दूध डाल दिए। दूध का जगह में आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मेल्ट होने देना है, मतलब इसको गर्म नहीं करना है, इसको ऐसे थोड़ी देर छोड़ देंगे। बाकी जो प्रोसेस है हम लोग कर लेंगे। इसके लिए मैंने जो रेगुलर घर में रह एक बाउल लिया है जो स्टील वाला, उसी में मैंने तेल थोड़ा सा ग्रीस करके रख दिए। तो उसके बाद जो प्लेन वाला पेपर लिए, जो भी पेपर यूज़ कर सकते हैं, पर जो प्लेन वाला होता है सबसे बेहतर होता है। अब इसको इस तरह से फोल्ड कीजिएगा चारों तरफ। अब इसको आप साइज़ चेक कर लीजिएगा, तो उल्टा करके बाउल को। अब देखिए इतना तो साइज़ बढ़िया है। तो हम लोग इसको प्लेस कर लेंगे। फिर हमने इसको प्लेस कर दिया है। तो उसके बाद फिर से तेल अप्लाई करेंगे। तो जो पेपर हमने लिया है उसको, और ये बहुत ही आसान है कि हम लोग इसीलिए बना सकते हैं। एक बार इसको अच्छा चेक कीजिएगा, फिर आप बना लीजिएगा। इस तरह से मैंने अच्छे से ही इसको कोटिंग कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ अरेंज कर रहा हूँ बेकिंग के लिए। एक बाउल लिया है, उसमें नमक डाल दिया है। और जो एक स्टैंड अगर रहता आपका पास तो वो यूज़ कीजिएगा, नहीं है तो हम जो चूल्हा पे जो इस तरह से रिंग्स होता है वो यूज़ कीजिए, नहीं तो छोटा वाला कटोरीस होता है वो यूज़ कीजिएगा, जो भी इसमें चलेगा। ये सब रखें। अब इस तरह से बंद कीजिए, अगर कहीं होल हो तो इस तरह से आप बंद करके रखिएगा और स्टोव को ऑन कीजिएगा। उसी के बाद देखिए हमारा जागरी एकदम मेल्ट हो चुका है। एक बार इसको छान लेंगे। इस तरह से छानने के बाद हम लोग इसमें बाकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं डाल दूँगी। इसमें इलायची पाउडर और आधा कप हमने यहाँ तेल डाल दिया है। तेल का जगह में घी ले लीजिएगा या Butter ले लीजिएगा, जो भी अपना पास रहे तो वो ले लीजिएगा। आधा कप इसमें डाल दीजिएगा। इससे हमारा जो केक है बहुत बढ़िया बनता है। इसको अच्छे से मिक्स कीजिएगा।
उसी के बाद इसमें हम लोग डालेंगे आटा। जिस कप से मैंने बाकी सब नाप लिया है, सेम उसी कप से ही मैंने हाँ वन एंड हाफ़ कप, एक और आधा कप करके आटा लिया है। तो ये सब अच्छे से डाल दीजिएगा, अच्छे से कहीं से भी बबल्स नहीं रहना है, तो गोल नहीं रहना है, एकदम अच्छे से ही इसको मिक्स कीजिएगा। इस तरह से मिक्स करते जाएगा। अगर आपको थोड़ा सा कम लगे, थोड़ा सा दूध या पानी ऐड कर सकते हैं। दूध डालने से जो हमारा केक है एकदम अच्छा खाने पर एकदम यम्मी बनता है। हम इसमें बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा में अगर नींबू नहीं तो आप दूध भी ऐड कर सकते हैं। तुरंत आप एकदम जब मिलाते हैं तुरंत तो आप मिक्स कर दीजिएगा, तुरंत फिर बाउल में शिफ्ट कीजिएगा, तुरंत फिर हम लोग बेक के लिए रख देना है, नहीं तो ये नहीं फूलेगी। तो ये तो याद रखना ज़रूरी है, हमारा केक एकदम फूलना है और परफेक्ट बनना है और जो सॉफ्टनेस आना है, मॉइस्चर आना है, ये टिप ज़रूर फॉलो करना है। इसको बेक करने के लिए मैंने मीडियम फ्लेम में 45 मिनट्स तक बेक किया है। बस चेक कीजिएगा, देखिए कितना परफेक्ट हमारा केक बन चुका है। देखिए हो गए हैं, अब इसको निकाल देंगे, एकदम ठंडा होने देंगे। उसी के बाद इसको हम लोग काट के सर्व कर लेंगे। जब भी इसको ठंडा करना होता है, ऊपर एक कपड़ा डाल दीजिएगा अच्छा वाला, तब इसको निकाल दीजिएगा। इधर हमारा जो केक है एकदम परफेक्ट बन गए हैं। अब इसको एकदम सर्व कर सकते हैं। जो साइड वाला है एक बार निकालना होगा। निकालने के बाद हम लोग इसको एक प्लेट ऊपर रखें, पलट लीजिएगा। उसी के बाद ऊपर एक बार इस तरह से कर दीजिएगा, तब हमारा जो केक है आसानी से निकल जाएगा। फिर एकदम सर्व करने के लिए भी तैयार हो जाएगा। ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत ही परफेक्ट बन जाता है। घर में जो चीज़ है हमारा तो वही उसी से ही बन जाता है। तो इस तरह से वो ऊपर वाला जो Butter पेपर है हम लोग निकाल देंगे। फिर मैं इस तरह से जो Butter पेपर है निकाल दिया है। देखिएगा हमारा केक इतना अच्छा बढ़िया बने है। अगर ये फूला नहीं होता, हम जब प्रेस करते हैं वो ऊपर नहीं आती, ऐसे जाके चिपक जाती। तो ये अच्छा बने हैं तभी ये ऊपर आ गए हैं, जब प्रेस किया मैंने इसलिए। तो अब इसको काट लेंगे, सर्व कर लेंगे। जो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा का ज़रा शेयर कीजिएगा।